नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, बहुत दिनों से आपका इंतजार था कि भैया पटना विश्वविद्यालय का एंट्रेंस एग्जाम का online apply date कब होगा, एंट्रेंस एग्जाम कब होगा। अब आपके पास ये पूरी की पूरी सारी अच्छे से नोटिफिकेशन मिल गई है। इसके साथ ही सारा का syllabus क्या है, कैसे एग्जाम होगा, सब कुछ आपके बीच में आ गया है। तो ये पूरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। यदि आपको लगे भैया हमारे लिए कुछ मेहनत किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी इस वीडियो को, हमारी इस मेहनत के लिए आप एक लाइक कीजिएगा। सबसे पहले आज हम मैं बात करूंगा पटना विश्वविद्यालय एडमिशन 2023 के बारे में। 2023 में क्या क्या बदलाव हुई है, कब एंट्रेंस एग्जाम होगा और इसके साथ patna university के ही अंदर एक कॉलेज आता है PWC, Patna women's college, लड़कियों के लिए बेहद शानदार, पूरे बिहार का सबसे बेस्ट ए ग्रेड कॉलेज के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग एडमिशन के इंस्ट्रक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि क्या क्या है। उससे पहले आप लोग जिससे जो आपके सामने है उसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, तो मुझसे मिल लीजिए। मेरा नाम हुआ Krishna Kant Singh, BN college Patna university से मैंने graduation किया है। ठीक है, अभी मैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ। इसके साथ ही ये कुछ उपलब्धियां मेरी चार सालों से मैं आपको यहाँ पे पीयू, एयू और बीएचयू के लिए एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूँ। इसके साथ ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात, यदि आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो सबसे पहले फेसबुक Krishna Kant Singh पर और इंस्टाग्राम कृष्णाकांत 9076 पे कनेक्ट हो सकते हैं। यदि हमसे व्हाट्सएप पे जुड़ना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे सुना seven three seven zero eight four zero five zero four और nine one one zero nine two nine six four one, इन दोनों नंबर पे व्हाट्सएप पे जुड़ सकते हैं। आपसे अनुरोध है, हाथ जोड़ कर अनुरोध है, कृपया करके कॉल ना करें, कृपया करके कॉल ना करें। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, यूट्यूब पे नहीं आ रहा है, व्हाट्सएप पे यदि बहुत ज़्यादा आप मैसेज किए रिप्लाई नहीं दिए तभी आप कॉल करें। ये दो हमारा WhatsApp number plus calling number, ये दोनों नंबर हमारा ही है, तो हम आपको अपना पर्सनल नंबर यहाँ पे दे रहे हैं कि आपको कोई ज़रूरत हो, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत, तब कॉल कीजिएगा, नहीं तो आप व्हाट्सएप कीजिएगा। सबसे पहले जिस चीज़ की आप तैयारी करना चाहते हैं उसके लिए हम आपको हथियार दे रहे हैं। हथियार के लिए हमारी क्लासेस चलती है गूगल मीट पर। गूगल मीट पे क्लास लेने का क्या मकसद होता है कि आप माइक ऑन करके बोल सकते हैं, कैमरा ऑन करके हम आपका एक्टिविटी को देख सकते हैं। माइक कैमरा दोनों ऑन करके हम आपको देख सकते हैं कि आप पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, आप कॉपी पे लिख रहे हैं कि नहीं लिख रहे हैं। आप माइक से हमसे सवाल पूछ सकते हैं। जिसका डेमो यदि ये देखना चाहते हैं कि कैसे क्लास होता है तो प्लस दो डेमो, दो डेमो मैंने यूट्यूब पे इस साल का डाल दिया है, प्रीवियस ईयर का पिछले साल वाला देखिए तो बहुत सा वीडियो है। सबसे पहले डेली लाइव क्लास होगी, अभी दो बजे से लाइव क्लास होती है, टू पी एम से लाइव क्लास होती है। जो भी लड़के ज्वाइन कर गए हैं कृपया ईमेल आईडी दे देंगे तभी आप क्लास कर पाएंगे। इसके साथ रिकॉर्डेड क्लास आपको देगा, 500 प्लस पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, फ्री रिटर्न टेस्ट होगा संडे को।
Chapter wise videos आपको प्रोवाइड की जा रही है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम देते हैं, इसके साथ टॉपर्स टॉक देते हैं। हम आपको क्या करवाते हैं, टॉपर्स से टॉक करवाते हैं। ये सारी की सारी बात रही यहाँ पे। दो व्हाट्सएप नंबर हम आपको पहले ही दे दिए हैं। वन टाइम का फी है साढ़े चार सौ रुपया लिमिटेड समय के लिए। ऐसे तो एक सौ स्टूडेंट के लिए था, परंतु एक सौ स्टूडेंट अब हो गए हैं, उससे ज़्यादा ही हो गए हैं, इसलिए ये कुछ दिनों में बस एक चार पाँच दिनों में इनकी फ़ी में थोड़ी सी बढ़ोतरी होगी, क्योंकि लड़के ज़्यादा आने से परेशानियां गूगल मीट ऐप पे बढ़ जाती है। सबसे पहले बात करते हैं हमारी क्लासेस के बारे में। तो देखिए लड़कियों में कितने लड़कियां हैं। लड़कियों की बात करें तो छत्तीस लड़की, छत्तीस लड़की इस ग्रुप में है। Second group girls P U P W C admission दो हज़ार तेईस, छत्तीस लड़की इस ग्रुप में है। यहाँ पे ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में देखिएगा सारा क्लास का लिंक दिया हुआ है। रीड मोर पे सारा क्लास का प्रीवियस जो आपका छूट जाएगा उसका लिंक है। इसके साथ लड़के में यदि देखिएगा तो यहाँ पे कोई नहीं है कि हम आकर आपको झूठ बताते हैं कितने लड़के इतने लड़के हैं, जो है जो सच है। अड़सठ लड़के हैं, छत्तीस लड़कियां हैं, अड़सठ लड़के हैं। यहाँ पे देखिए इंस्ट्रक्शन में जो भी लिखा हुआ है यहाँ पे सारा प्रीवियस रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। इसके साथ देखिए अगला है आपको जो प्रीवियस रिकॉर्डिंग है इस टाइप के मिलेंगे, second class, third class, fourth class, fifth class करके। इसका मैं आपको लिंक दे दूंगा जब आप पेमेंट करके आएंगे तो। इसके साथ देखिए ये रीजनिंग का है, ये रीजनिंग का है। आप देखिए ऑनलाइन यहाँ से इंपॉर्टेंट बात आती है, यहाँ तक तो थी कि आपको तैयारी कैसे करना। यदि आप भी चाहते ग्यारह सौ आपको लगेगा, ग्यारह सौ online apply में लगेगा। यदि आप भी चाहते हैं कि अच्छे से तैयारी करें तो हमारी क्लास के साथ जरूर जुड़े। यहाँ से नोटिफिकेशन, स्नातक में दाखिला के लिए प्रवेश परीक्षा 27 एवं 28 मई को होगी। सबसे पहले इंपॉर्टेंट इसको बना लीजिए कि सर 27 एवं 28 मई को होगी, तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि आप डेट को अपने माइंड में रखिए, उसी प्रकार से तैयारी कीजिए। फिर online apply कितने होंगे, 10 अप्रैल से। कब से होगा, 10 अप्रैल से। कितनी सीटें हैं, 4500 सीटें हैं। यदि अच्छी सीटी की बात करें, इसमें अच्छी कितनी सीटें हैं, तो मुश्किल से 2000 जो है वो अच्छी सीटें हैं, 2000 प्लस जो है अच्छी सीटें हैं। देखिए पटना विश्वविद्यालय पीयू में स्नातक बीए, बीएससी और बीकॉम के साथ ही स्नातक वोकेशनल कोर्सों में नए सत्र 2023-26 के लिए आवेदन प्रक्रिया 10 अप्रैल से शुरू होगी। कब से होगी, 10 अप्रैल से। वहीं आवेदन की अंतिम तिथि 9 मई की गई है। तो दो डेट इसमें आपको याद रखना है कि सर जी सर जी एक पहला तो डेट है कि सत्ताईस सत्त पहला तो डेट है कि 27 व 28 मई को होगी। 27 को रेगुलर और 28 को वोकेशनल का होगा क्या एग्जाम, ठीक है एग्जाम। अब आपके पास एक डेढ़ महीने का समय बचा हुआ है। 10 अप्रैल से online apply करेंगे। किन्हीं को online apply करने में प्रॉब्लम होगी, यदि आप online apply में गलती कर देते हैं तो आपका रिजल्ट खत्म हो जाएगा। आप कितना भी पढ़ेंगे आपका रिजल्ट खराब हो जाएगा। online apply में गलती नहीं करना। किन्हीं को यदि दिक्कत होगा online apply में तो उनका मैं कर दूंगा, वही है seven three seven zero eight four zero five zero four, जो दो व्हाट्सएप नंबर दिया हूँ उस पर से आप हमसे online apply करवा सकते हैं। हमारी टीम अच्छे से online apply करेगी क्योंकि हम लोग अपने स्टूडेंट का खुद online apply करते हैं।
पूरी ऑनलाइन तरीके से होगी। पटना विश्वविद्यालय में स्नातक पर नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 27 को और 28 मई को होगी। कब कब होगी? 27 और 28 मई को आपकी होगी। 27 और 28 मई। और सेल्फ फाइनेंस कोर्स के लिए 27 मई का और रेगुलर कोर्सों के लिए 28 मई को होगी। सेल्फ फाइनेंस और वोकेशनल के लिए कितना होगा? 27 मई के। इसके साथ रिजल्ट जून में क्या होगा? रिजल्ट घोषित कर। पटना विश्वविद्यालय के सभी कॉलेजों के लिए एक साथ आवेदन प्रक्रिया होती है। पटना विश्वविद्यालय में करीब साढ़े चार हजार सीटें। कुलपति गिरीश कुमार चौधरी ने बताया कि पटना विश्वविद्यालय में समय पर नामांकन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। बिहार बोर्ड इंटर का रिजल्ट आ चुका है। सीबीएसई ने बारहवीं की परीक्षा हो सकती है। अपेयरिंग उम्मीदवार भी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे एक बड़ी बात निकल कर आई है कि जो भी अपेयरिंग छात्र हैं, अपेयरिंग करने का मतलब जो उनका ट्वेल्व का रिजल्ट नहीं आया वो भी डाल सकते हैं। इसके साथ है पीपीयू में 25 से आवेदन, पाटलिपुत्रा में क्या होगा 25 से, इस पे भी वीडियो हम लोग बनाएंगे। तो यहाँ पे दो तीन डेट आपको याद रखना है कि 27 28 मई को आपका एग्जाम होगा, 10 अप्रैल से आपका online apply होगा, जून में आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब देखिए एक पहले सबसे पहले बात करते हैं पीडब्ल्यूसी के बारे में। पीडब्ल्यूसी के बारे में आज पूरे अच्छे से बात कर लेते हैं। इनका सबसे पहले एंट्रेंस एग्जाम जो होता है वो भी इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर हम पीयू के बारे में बात करेंगे। The test will be objective type with the use of blue and black pen. ये patna university के लिए वैलिड है, patna university के लिए भी ये ही जरूरी है। OMR sheet for BA, BSc, BCom, BMC, BCA, B full marks आपके 100 नंबर के सवाल रहेंगे, 100 मार्क्स के रहेंगे, 2 घंटे का समय दिया जाएगा। 100 each carrying 1 mark, no negative marking, इसमें निगेटिव मार्किंग आपके नहीं मिलेंगे। दूसरा देखिए इसी का, दूसरा देखिए, दूसरा क्या बात किया गया है, बीएससी के लिए क्या हुआ है। बीएससी के लिए for general knowledge aptitude 10 marks के सवाल पूछे जाएंगे, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री आपके 60 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे और बायोलॉजी एंड मैथ जो है 30 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। ये हम आपको बार बार बता रहे हैं कि ये पीडब्ल्यूसी का है, patna women's college का है, इसे patna university के पे डिपेंड नहीं करता है, patna university का मैं आगे बताऊंगा। बीए के लिए क्या है, जनरल एप्टीट्यूड एंड टेस्ट 25 मार्क्स के पूछे जाते हैं और 75 मार्क्स के जो पूछे हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी पूछे जाते हैं, जिनको बीए लेना है, जिनको बीए लेना है। अब कोई लड़की यदि patna university की तैयारी करेगी तो उसको हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी भी पढ़ना होगा, यदि वो साइंस बैकग्राउंड की है तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी भी पढ़ना होगा, यदि दोनों में एडमिशन चाहते हैं तो, क्योंकि दोनों का एग्जाम पैटर्न बिल्कुल ही अलग है। फिर बीकॉम के लिए क्या होगा, 25 मार्क्स का जीके जीएस मैथ रीजनिंग, 75 मार्क्स का कॉमर्स के सवाल। ये आ क्या बीसीए के लिए क्या आता है, जनरल इंग्लिश आता है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ आता है, जीके जीएस आता है 100 नंबर का, ठीक है, मैथ जीके जीएस 100 नंबर के आते हैं। बीबीए के लिए क्या आता है, जनरल इंग्लिश आता है, क्वांटिटेटिव जीके जीएस रीजनिंग, और बीबीए में एक एक्स्ट्रा क्या आ जाता है इकोनॉमिक्स, वो सारे मिलाकर 100 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे अपने कोर्स को यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बीबीए के लिए एक इकोनॉमिक्स आ जाता है और इंग्लिश आ जाता है, बाकी जीके जीएस मैथ रीजनिंग तो सारे लोगों में आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीडब्ल्यूसी का। हम लोग बात करेंगे अब पीयू के बारे में।
ये पिछली बार ही चेंज हुआ था। patna university का जो एग्जाम पैटर्न है वो पिछली बार चेंज हुआ था ही, बहुत दिनों के बाद 2022, तो इस बार भी वही रहने जा रहा है। इसका है ऑल एडमिशन यूजी, यूजी कहने का अंडर ग्रेजुएट स्नातक मतलब graduation, regular and vocational course will be done strictly on the basis of merit list prepared according to score obtained by candidate PUCET 2023। इसको बना लीजिए। कहने का मतलब कि 2023 में 2023 में जितना आप स्कोर करेंगे ज्यादा ज्यादा उसी आधार पर आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। Which will be the conducted separately for admission regular and vocational courses. कहने का मतलब कि रेगुलर और वोकेशनल कोर्सेज में अलग अलग कंडक्ट करवाया जाता। The full marks span of PUCET 2022 will be 100 marks and all question will be multiple choice question. 100 number के सवाल रहेंगे, सारे सवाल जो रहेंगे ऑब्जेक्टिव रहेंगे। And student will have make their answer on OMR sheet, और OMR sheet पे आपको भरना होगा। The questions of PUCET 2022 will be grouped in two part, namely common group of 40 marks and elective part of 60 marks. पिछली ही बार चेंज हुआ था 2022 की जगह हमेशा 2023 कर दीजिए, क्योंकि इस बार चेंज नहीं होने का चांस बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि इसी बार पिछली बार ही चेंज होकर ये पैटर्न अपनाया गया था, तो एक साल में बार बार पैटर्न चेंज नहीं होता है। ठीक है, 40 मार्क्स का जीके जीएस मैथ रीजनिंग होगा, 60 मार्क का इलेक्टिव पार्ट रहेगा जो आप सेलेक्ट करेंगे। The elective part will be contain different group of student of different stream, जैसे arts, science and commerce. Elective part जो रहेगा वो डिफरेंट तीन टाइप के होंगे, आर्ट्स का रहेंगे, साइंस का, स्ट्रीम का। From which candidate have to select only one group as per their stream studied at 10+2 level. यहाँ पे साफ साफ देखिए शब्दों में लिखा हुआ है कि वही तीन ग्रुप है, तीन ग्रुप है, कौन कौन ग्रुप है, आर्ट्स का है, साइंस का है और कॉमर्स का है। पर आपको वो सेलेक्ट करना है जो आप 12+2 में पढ़े, मतलब जो आपका ग्रेजुएशन ये इंटर में जो था वही आपको इलेक्टिव पार्ट में, मतलब 40 नंबर तो आपका कंपलसरी है और 60 नंबर वाले में वो आपको पढ़ना है जो आपका 10+2 में था। All question will be Hindi and English language, दोनों सब हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे। The final selection of a candidate of admission any program will be based of your score. जो हमारा स्कोर होगा, जो आप स्कोर ऑब्टेन करेंगे उसी पर आपका एडमिशन होगा। आप इंटर में क्या थे, 500 में 500 ले आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। Choice of programs and eligibility of candidate in terms of required educational qualification and ability of seat as per reservation roster of the government of Bihar. The detail of examination plan and pattern question will be given below. ये सब कुछ बड़ी बात नहीं है, जो गवर्नमेंट ऑफ बिहार के रिजर्वेशन है उनके बेसिस पे भी बहुत से एडमिशन आपके होंगे। अब देखिए रेगुलर कोर्स के लिए क्या गया है, रेगुलर कोर्स के लिए the question of admission regular BA BSc BCom के लिए 40 मार्क्स के आपके सवाल पूछे जाएंगे ग्रुप ए में, और ग्रुप 60 मार्क्स के सवाल जो रहेंगे group B C D, B C D में पहले बी में आर्ट्स रहेगा, ये सी में रहेगा साइंस और डी में रहेगा commerce. Stream and under elective part, a student must select only one group of the section B C D according to stream ten plus two standard and can attempt sixty question of the selected group only. कहने का मतलब कि एक ही क्वेश्चन पेपर में रहेगा। पहले तो 40 नंबर, सबसे पहले तो 40 नंबर को आपको सोल्व करना है, 40 के बाद आपको 60 नंबर का वो सोल्व करना है जो आपके 12 में था। ऐसे करके आपको कोई अभी तक नहीं बताएगा या बता भी सकते हैं बहुत लोग। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आ जाइए। सबसे पहले हम आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसको इरेज करके दिखा देते हैं। इरेज करके यहाँ पे पीडीएफ जो patna university के द्वारा दिया गया था कि ग्रुप ए में, ग्रुप ए में आपके कौन कौन से सवाल पूछे जाएंगे। ग्रुप ए में जनरल नॉलेज के सवाल रहेंगे, general aptitude and numerical aptitude. General aptitude reasoning को कहता है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मैथ को कहता है। इलेक्टिव पार्ट में ग्रुप बी में आर्ट्स रहेंगे, जिनका भी आर्ट्स ट्वेल्व में था उनका रहेगा। साठ question from the major subject of social science and humanities के सब्जेक्ट रहेंगे। ग्रुप सी में साइंस के रहेंगे, साठ question from major subject of science for both bio and math group, जिनका बायो बायो वाले बनाएंगे, जिनका मैथ मैथ वाले बनाएंगे। और ग्रुप डी में कॉमर्स के रहेंगे, जिसमें साठ question from the major subject of the commerce, commerce के रहेंगे, जिसमें साठ क्वेश्चन आपके रहेंगे। आगे बढ़ जाइए, आगे आ जाइए नेक्स्ट स्लाइड में वोकेशनल वालों के लिए। देखिए वोकेशनल वालों के लिए भी वही है, पीयूसीटी 2022 जो ग्रुप ए 40 नंबर का रहेगा और ग्रुप बी में वही science, arts science and commerce रहेगा। टेन प्लस टू में जो पढ़े हैं बीसीए के लिए, बीएससी के लिए, जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। तो यही हम आज आपको बताएं। इसके साथ यदि आप हमसे कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो उससे भी जुड़ सकते हैं। हमारी क्लासेस बहुत ही तरीके से चल रही है, बहुत ही तरीके से चल रही है। अभी आपको डेली क्लास मिलती है, दो बजे से क्लास अभी तुरंत स्टार्ट हो जाएगी गूगल मीट पे। क्लास किस पे होती है? गूगल मीट पे। गूगल मीट पे क्लास चलती है और आप निश्चित तौर पे सफल हो जाएंगे यदि हमसे क्लास करते हैं तो निश्चित तौर पे सफल। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।